हेलो दोस्तों, welcome to Maths Masala. तो दोस्तों आज हम लोग मिश्रित bhinn ke jod और घटाव को सीखने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों पहला आपका जोड़ है, तो यहाँ पे ये मिक्स मिश्रित भिन्न में दिया गया है दो तीन बटा चार प्लस तीन बटा एक के रूप में। तो सबसे पहले दोस्तों इसके हम लोग साधारण भिन्न में बदलेंगे। तो दोस्तों साधारण भिन्न में बदलने के लिए हम इस चार का दो से गुणा करते हैं तो हो जाएगा दोस्तों चार दूनी आठ और इस तीन को जोड़ देंगे। दोस्तों आठ और तीन होता है ग्यारह, ग्यारह बटा चार यहाँ पे आपका आ गया। बीच में प्लस लगा देंगे जैसा कि लगा है। अब दोस्तों यहाँ भी वही करते हैं, चार को तीन के साथ multiply करेंगे तो चार तीन बारह और एक को जोड़ देंगे तो बारह और एक हो जाएगा तेरह। यहाँ पे आप लिख दो तेरह बटा चार। तो दोस्तों ऊपर के जो अंक होते हैं उन्हें हम अंश बोलते हैं और नीचे के अंक को बोलते हैं हर। तो दोस्तों जब कभी भी आप भिन्न में लगाते हैं तो इसका जो हर है वो हमेशा बराबर होना चाहिए, तभी आप अंश में जोड़ सकते हैं या घटा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे इसका हर बराबर है, तो दोस्तों क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे नीचे चार लिख देंगे, हर में चार लिख देंगे, फिर अंश को जैसे का लिखा है वैसा ही हम लोग यहाँ पर लिख देते हैं। अब दोस्तों इन दोनों संख्याओं को जोड़ देंगे तो हमको यहाँ पे मिल जाएगा चौबीस और बटा चार है दोस्तों, चौबीस बटा चार। अब दोस्तों चार के टेबल में आप देखेंगे तो चार को छः से गुणा करने पर चौबीस आ जाता है, तो इसका आंसर हम लोगों का छः हो जाएगा दोस्तों। तो कैसा लगा आपको? आइए चलते हैं घटाव के तरफ। तो घटाव में देखिए दोस्तों यहाँ भी वही है, तो तीन एकम तीन और दो पाँच, तो दोस्तों यहाँ पे आपका हो जाएगा पाँच बटा तीन और माइनस लगा है, माइनस लगाएंगे, फिर छः दूनी बारह और एक तेरह हो जाएगा दोस्तों, तेरह बटा छः। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो हर है वो बराबर नहीं है, तो हम लोग सबसे पहले क्या काम करेंगे, सबसे पहले हम लोग हर को बराबर करते हैं दोस्तों। तो हर को बराबर करने के लिए तीन और छः का जब हम लोग निकालते हैं एलसीएम, एलसीएम, तो दोस्तों जब तीन और छः का जब एलसीएम निकालेंगे तो यहाँ पे आपको मैं निकाल के बता देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे जब एलसीएम निकालेंगे तीन और छः का, तो सबसे पहले इसको हम लोग देखते हैं दो से, तो दो से छः कटता है, तीन को वैसे ही लिख देंगे और तीन दूनी छः होता है, तो यहाँ भी दोस्तों तीन आ जाएगा। अब दोस्तों तीन एकम तीन और तीन एकम तीन पूरा कट गया, तीन दूनी छः, यानी कि तीन और छः का एलसीएम छः आएगा। अब दोस्तों आपको क्या करना है, आपको यहाँ तो छः है लेकिन यहाँ पे आपको छः बनाना है। तो आप कैसे बनाएंगे, आप लिखेंगे पाँच बटा तीन। अब दोस्तों क्योंकि हमने हर को छः बनाया है तो यहाँ भी इसको तीन दूनी छः दो से गुणा करेंगे और जैसे नीचे दो से गुणा किए हैं वैसे ही ऊपर भी दो से गुणा होगा और बाकी माइनस तेरह बटा छः को वैसे का वैसा ही लिख देंगे। अब दोस्तों क्या करेंगे, अब इसका हम कर लेते हैं गुणा। तो जब गुणा करेंगे तो पाँच दूनी होता है दस और नीचे तीन दूनी यहाँ पे हो जाएगा छः माइनस तेरह बटा छः। दोस्तों यहाँ भी हर एक समान हो चुका है तो हम लोग नीचे हर वैसे का वैसा ही लिख देंगे और अंश में दस माइनस तेरह को लिखेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए दस में से तेरह नहीं, तेरह में से दस हमें घटाना है। जब तेरह में से आप दस को घटाएंगे तो यहाँ पे आएगा तीन। लेकिन दोस्तों जब जिस संख्या को ऊपर लिखते हैं या जिसमें से घटाते हैं हम उसी का चिन्ह यूज़ करते हैं। इसका मतलब यहाँ पे माइनस तेरह लिखा है तो यहाँ पे हम लोग माइनस का चिन्ह यूज़ करेंगे, बटा लिखा है छः। अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये दोनों संख्या तीन से कटती है, तीन एकम तीन और तीन दूनी छः। तो दोस्तों यहाँ पे आपका जो आंसर निकल के आएगा वो होगा माइनस एक बटा दो। ये आपका आंसर है। दोस्तों कैसा लगा आपको हमारा वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल Maths Masala को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।